Most Mysterious Force of India भारत के 6 तिलसमी किले तोस्तों, भारत हमेशा से ही अदबुत कला और संस्कृती का देश रहा है प्राचीन काल से ही भारत में कई महान राजाओं का जन्म हुआ जिन्होंने भारत की कला और संस्कृती को संवारने का काम किया इन महान राजाओं ने भारत में बहुत से बड़े-बड़े किलो का निर्मान करवाया जो सर्व संस्कृती और कला तक सीमित नहीं थे बलकि ये राजा, सेनापदी जैसे महत्वपुर्ण लोगों को संरक्षन देते थे और इन किलों में युद्ध के हतियार समेत और भी जरूरी वस्तवें रखी जाती थी भारत में कई किले ऐसे भी बनाए गए जिनके निर्मान के पीछे कोई न कोई रहस से जरूर चिपा है तो चलिए क्योंकि हम आपको बताने वाले हैं भारत के कुछ ऐसे किलों के बारे में जो अपने आप में ही एक रहस से है चुनारगड का किला चुनारगड की धरती पर कई सारे तपस्वियों ने तपस्या की है और यहां स्थित किला भारत की प्रमुक इतिहासिक विरासत और एक अनमोल धरुवर है चुनारगड किले का इतिहास के पन्नों में एक महत्वपूर्ण स्थान है क्योंकि यह किला लगभग पांच हजार साल पुराने इतिहास का साक्षी है इस किले का निर्मान जिस पहाड़ी पर हुआ है वो पहाड़ी मानव चरण के आकार जैसी प्रतीत होती है और इसी वज़ा से इस किले का दूसरा नाम चरणाद्री गड़ भी है इस प्राचीन और एतिहास किले पर महभरत काल कई शासकों से लेकर उजयन के महान समराड विक्रमादित्य और अंतिम हिंदु समराड पृत्विरा चोहान ने राज किया और इन शासकों के बाद इस किले पर अकबर और शेशा सुरी जैसे मुगल बादशाहों ने शासन किया इस के निर्मान का रहिष्च से आज भी उजागर नहीं हो पाया है। स्थानीय लोगोद्वारा इवम अन्य कि बंदित्त्यों द्वारा कहा जाता है कि योगिराज योप्रत हरी ने इस किले में समाधी ली थी और आज भी उनकी अलौकिक आत्मा इस किले में घूंती चुनारगड का किला भरत का सबसे तिलस्मी और रहस समय किला है और इस बात का प्रमान इसकी अदभुद बनावट में मिलता है दोस्तों ध्यान से देखने पर ही इस किले के तिलस्मी को समझा जा सकता है क्योंकि बलुवा पत्थर से निर्मित चुनारगड के इस किले के हर पत्थर पर किसी ना किसी तरह का चिन्न या संकेत है इस किले ने प्राचीन समय से ही अनेक उतार चणाव देखे हैं और आज के समय में इस किले को अत्यधिक प्रसिद्धी बाबु देवी के अनंद खत्री द्वारा रचित प्रसिद्ध तिलस्मी उपनियास चंद्रकांता संतित के कारण मिली है क्योंकि इस उपनियास का केंद्र बिंदू चुनारगड ही है इस किले में बहुत सरी रहस्मी आत्माओं का वास है और ये किला काफी धरावना भी है आज के साई में बहुत सारी मूवीज और टीवी सीरियल्स इस किले के उपर बनाये जाते हैं और इसलिए ये किला पूरे भारत समीद विश्व भर में प्रसिद्ध है शनिवार वडा किला शनिवार वडा किला भारत के सबसे डरावने और रहस्मी किलों में से एक है जोकि भारत के प्रमुख राज्य महाराश्टर के पूने शहर में स्थित है इस किले का निर्मान सन 1746 में मराठा सामराज्य को बुलंदियों पर ले जाने वाले पेशवाने करवाया था ये किला 1828 तक मराठाओं के अधिकार में रहा और इसका संदर्र ही इसकी भेतरीन कारीगरी के उदर शाता है सन 1828 में इस किले में आग लग गई और इसका एक बड़ा हिस्सा आग की चपेट में आ गया और इस आग का लगने का कारण आज भी एक रहसे बना हुआ है लेकिन ये बात यहीं तक नहीं रुकती क्योंकि बहुत से स्थानी लोग बताते हैं कि इस किले से हर अमावस की रात एक दर्द भरी आवाज आती है और इस आवाज को आज भी यहां सुना जा सकता है कई लोगों का कहना है कि इस किले में कोई आज भी बचाओ बचाओ की आवाज के साथ चीखता है और यह आवाज एक ऐसे व्यत्ति की है जिसकी इस किले में हत्या हो गई थी और हत्या के बाद उसके मृत्षरीर को पांस की एक नदी में बहा दिया गया था ऐसी मानने था है कि बाजी राओ की मृत्यों के बाद इस महल में राजनीतिक उधल पुधल का दोर शुरू हो गया था और इसी राजनीतिक दाओं पेच और सत्ता की लालच में इस महल में महस 18 साल की उम्र में नारायन राओ की हत्या कर दी कई थी कई लोग बताते हैं कि आज भी नारायन राओ अपने चाचा रागहुबा को पकारते हैं और कहते हैं कि काका माला बचावा जिसका मतलब है चाचा मुझे बचाओ बताय जाता है कि इसी महल में रहने वाले सुमेर सिंग और नारायन राओ के संबंद अच्छे नहीं थे जिले में स्थित एक प्राचीन किला है इस प्राचीन और मजबूत किला को अयोधिया के राजा हरीचंद्र के बुद्र रोहिताश्व ने करवाया था ये विहार के रोहतास जिला मुख्याले सासाराम से लगभक 55 और डेहरी आन सोन से 43 किलोमीटर की दूरी पर सोन नदी के ब को द्वारा कहा जाता है कि स्वतंद्रता संग्राम सेनानी अमर सिंग ने अंग्रेजों के खिलाफ स्वतंद्रता का पहला युद्ध इसी किले से लड़ा था इस किले की दिवारे लगभग 2000 फीट उची है और ये भारत के सबसे प्राचीन किलों में से एक है इस किले की ये पहले जब एक फ्रांसीसी इतिहासकार इस किले में घूमने आये थे तब उन्होंने यहां की दीवारों से खून निकलता देखा था और इस बात का वरणन उन्होंने अपने एक स्वालिखित दस्तावेज में किया और जिसमें उन्होंने लिखा था कि हरोतासगड के किले की द दिवारों से खून निकलता है और उनकी इस बात को वहां की जनता कई लोग आज भी सच मानते हैं। इस किले की सचाई आश तक कोई नहीं जानता और इसलिए ये किला आज भी लोगों के बीज एक कौतु हल का विश्य बना हुआ है। इस किले में कई ऐसी मूर्तियां स्थापित हैं जोकि बहुत ही पुरानी और मूल लिवान हैं। साथ ही इस किले की दिवारों को बहुत ही रहस्ते मेई ढंक से बनाया गया है। और इन दिवारों पर बहुत ही प्रवल और कुशल कारीगरों दुबारा बहुत ही साधी हुई नकाशी की गई है दोस्तों ये किला भरत का एक मातर ऐसा किला है जिसे आज तक कोई जीत नहीं पाया था कई खोज करताओं और इतिहासकार बताते हैं कि इस किले में कई रहस समय सुरंगे और तैखाने भी है और कहा जाता है कि इन तैखानों में बहुत सारा खजाना चिपा हुआ है इस किले में ऐसी बहुत सी सुरंगे हैं जो आप भी एक रहस से वनी हुई है क्योंकि इन सुरंगों का रास्ता कहा जाता है इसके बारे में आप तक कोई नहीं जानता कहा जाता है कि इस किले की सुरंगों का रहस से तोमर वंश के राजाओं के पास था और ये अभी भी उनके वंश जो के पास मुझूद है प्राजीन लेकों और इतिहास कारों के मताबिक इस किले का निर्माण बगेल वंश के शास को दौरा कराये गया था पर इस किले से जुड़ी एक बात आज भी लोगों के मन में संशे पैदा करती है वो बात है कि इस किले का निर्माण की अवधी जी हाँ दोस्तों क्योंकि स्थानिये लोगों के अनुसार इस किले का निर्माण जिनों द्वारा एक रात में किया गया था इसलिए आज भी इस किले में लोग रात में जाने से डरते हैं कई लोग बताते हैं कि ये किला बहुत ही रहस्माई है और जिन आज भी इसमें छुपे खाजाने की रक्षा करते हैं। पर आज तक इस बात की कोई आपचारिक पुष्टी नहीं हुई है कि ये किला एक रात में बनाया गया या कई दिनों में। राज भी ये स्थानिय लोग के बीच बात विवात का विशे बना हुआ है। चांसी चले गए। ये किला एक बहुती शांत जगा पर निर्मित हुई जिसके आसपास जंगल है। जा थे। वे तालबेहट भी आते जाते रहते थे। इसने ललितपूर के तालबेहट में उन्होंने एक महल बनवाया था। यह उनके पिता प्रहलाद भी रह करते थे। एक ओर जहां मर्दन सिंग का नाम संबान से लिये जाता है वही उनके पिता प्रहलाद सिंग ने मुंदेल घंड को अपनी हरकत से कलंकित किया था। कहानी के मताबिक अक्षित रितिया के इस अलाके में महिलाएं नेग मांगने के लिए राजा के दरवाजे पर जाया करती थे। कियों ने महल के छट से कूद कर अपनी जान दे दी और उसी दिन से इस महल में इन साथ लड़कियों के रोने और चिलाने की आवाज आती है और गाउं का कोई भी व्यक्ति यहां नहीं जाता एक गड़कुंडार का किला मध्रदेश के निवाडी जिले के एक गाउं में मतकारों से भरा हुआ है क्योंकि 12 किलोमेटर दूर से तो ये स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ता है पर जैसी ही कोई इसके नस्दीक जाता है तो एक किला उसकी आखों से उजल हो जाता है आज भारत में इसके लिए से जुड़ी कई डरावनी कहानिया प्रसिद्ध हैं कि एक बर इस किले में पूरी बरात गायब हो गई थी जो अब तक वापस नहीं लोटी वो लोग कहते हैं कि जब एक रात इस गाउं में बरात आई तो उस बरात के 70 लोग इस किले के निचले हिस्से में घूमने गए और वो लोग बड़े ही रहस्य में ठंक से गायब हो तो दोसों ये थी हमारी वीडियो धन्यवाद